आज में लेकर आए हूँ दही बड़े की रेश्पी उरत दाल के दही बड़े की रेश्पी मेरे तरद से जरूर बनाए बहुत ही टेस्टी बनेगा जिसे भी ए दही बड़ा सर्व करेंगे वो जरूर पूछेगा कैसे बनाए हैं तो चलिए ये टेस्टी से दही बड़ा बना करते हैं not when we買 it baiser dad about 200 अरड तिन सो ग्राम अभून दाल को हमें अच्छी तरह से धो लेना है तो तीन चाराइन इससे अच्छी तरह से रगड़र के साफ कर ले कर ले और दाल को हमें दो हंटा के के लिए भीगो देना है दो घंटा में अच्छी तरह से दाल फूल जाता है देखिए एकदम दाल अच्छी तरह से फूल गया है इसे आप दो घंटा से ज्यादा भी भीगो सकते हैं लेकिन दो घंटा में दाल फूल जाता है दाल को हमें अब पिछ लेना है मिक्सी में तो पानी ज्यादा न डाले हलका पानी डाल कर पिछ लें दाल को दाल पिछा गया है देखिए अच्छी तरह से तो जितना भी डाल है सारा डाल को थोड़ा थोड़ा करके पिछ लें डाल को एक बरतन में ट्रांसफर कर लेना है थोड़ा सा हिंग डाल दें रही बड़ा में हिंग डालना बहुत ही जरूरी है डाल का वेटर को हमें अच्छी तरह से फेट लेना है इसे इस तरह से चम्मज से फेट सकते हैं या तो आप हाथ से भी से फेट सकते हैं तो मैं इसे हाथ से फेट ले रही हूं एक दाल अच्छी तरह से फटाे है अगर पनी में डाल नीचे वैट है जाता है तीसे और अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देना है अपने टेस्ट के एक्कॉर्डिंग थोड़ा सा जीरा पॉडर लगभग एक छोटी चम्मच अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लें थोड़ा देरी से फीर से अच्छी तरह से फेट लेना है जिससे एकदम धही बड़े सॉफ्ट बने अब एक बरतन में हमें पानी गर्म कर लेना है एकदम हलका गुनगुना ज्यादा गर्म नहीं करना है और इसमें एक छोटा चम्मच नमक डाल दे पानी हमें एक मिनट से ज्यादा गर्म नहीं करना है अब एक कड़ाई में तेल को गर्म कर लेना है तेल गर्म हो गया है इधर देखिए एक प्लास्टिक ले लिए हैं और प्लास्टिक में थोड़ा सा पानी लगा लें एक दम आसानी से कड़ाई में इस प्लास्टिक से दही बड़ा गिरेगा देख लीजिए इस तरह से मैं कर रही हूं उसी तरह से करें थोड़ा सा वैंटर ले लिएंग प्लास्टिक पे और इसमें बीच में होलकर देना है इस तरह से अभाथ में इस तरह से उतार्क लेना है एकड़ मसानश से इस तरह से सारे धहे बड़े बनाओं लेfunding बहुत ही इजी है इस तरह से बनाना झाल बिने विड़ा ने धिवराई को हमें फ्राइब में दखने तो पलटती हुए दही वड़ा को अची तरह से फ्राइब कर लेए अब फ्राइं हो गया है तो इसे निकाल लें दही बड़ा को निकाल कर सीधे पानी में डालें जो पानी को गुर्बुना करके रखे हैं वही पानी है इससे एकदम तेल भी खत्म हो जाता है और दही बड़ा बहुत ही सौफ्ट बनेगा तो पानी में डाल कर इसे 2-3 घंटा छोड़ दें जब तक पानी ठंडा नहीं होता है या तो सुबह बनाएं साम में दही बड़ा खाएं दही बड़ा के लिए हमें अब दही चाहिए तो एकदम बढ़ियां दही चाहिए घर का जमा वुआ बढ़िया दही रहेगा तो जादा अच्छा है नहीं तो मार्कित कभि दही से बना सकते हैं तो दही को हमें इस तरज से फेट लेना है चम्मत से आप इसे मिक्सी में नर्स चलाएं इस तरज से फेट लें और इसमें चार-पाच चंप्र चिनी डाल दे दही में नमक न डाले नहीं तो दही बड़ा खटा कर तो चीनी डाल कर भी इसे फ्रेट लें अच्छी तरह से चीनी को विगला ले अब जब मन हो दै़ी वड़ा सर्व करें दै़ी को अलग रख लें नहीं दैक अब घटम बढ़िया हो गया है एक दम कलर भी एक अच्छा आया है दै़ी वड़ा का फुल गया है बढ़िया के अब पानी का इस तरह से LOT दबा दबा कर अब दोनों हथेलियों से भी निकाल सकते हैं दबा कर पानी प्लेट में इसे मैं सर्व कर ले रही हूँ आपको मेरे दही बड़े की रेशिपी कैसी लगी अच्छी लगी हो तो लाइक करें अपने फैमली फ्रेंड में सेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूले अब दही बड़े के ऊपर में दही डाल दें अच्छी तरह से एकदम दही से ढख दें दही बड़ा को अब इसके ऊपर भूने हुई लाल मिर्च पाउडर इसमें भूना हुआ ही मसाला चाहिए कच्छा मसाला नहीं चाहिए घर में मसालों को भून कर मिक्सी में पीस ले भूने हुई जीरा पाउडर काला नमक चाहिए म मसला अगर है तो डाले लेकिन काला नमक जरूरी है जीरा भी जरूरी है और िमली की चतनी विना तो दहीबडा का कोई टेस्टि नहीं है तो इमली चतनी तो बहुत ही जरूरी है अगर आपको इमली की चतनी पी रेच पे दिखने है तो हम सौच्च वीडियो डाले हुए है यूट्यूब चैनल पे इसी चैनल पे तो आप मेरा सौच वीडियो देख सकत से हैं इमली की चटनी का एकदम इजी है इमली की चटनी बनाना और उपर से थोड़ा सा भुजिया डाल के सर्व करें कि देखे कितना सॉफ्ट दही बड़ा बना है एकदम सॉफ्ट एक बार मेरे तरह से बना कर जुरूत देखे बहुत ही टेस्टी लगेगा